हेलो एवरीवन, मैं Vartika, welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। सो, आज हम करेंगे NCERT class 10th का एक चैप्टर जिसका नाम है लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। अब ये हिंदी में ज़रूर है लेकिन मैं इंग्लिश में भी एक्सप्लेन करते हुए चलूँगी और जहाँ ज़रूरत लगेगी वहाँ इंग्लिश में पिक्चर्स वगैरह भी दिखा दूँगी, ठीक है। अब ये जो बिहार शिक्षक भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हैं 6 to 8 science की या प्राइमरी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होगा प्राइमरी में भी साइंस के क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है, prt वैकेंसीज़ में। उसके अलावा अगर आप टीजीटी की तैयारी कर रहे हो साइंस के लिए या फिर आप, आप पीजीटी फिजिक्स की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगी, तो आप वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। अच्छा, ये चैप्टर काफ़ी बड़ा है तो मैं यहाँ पे रिफ्लेक्शन वाला टॉपिक पूरा क्लियर कर दूंगी, रिफ्रैक्शन वाला टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब यहाँ पे और उसके अलावा मैं ये, अच्छा एक और चीज़, मैं ये मान के चल रही हूँ कि आपने बिहार एससीईआरटी की जो समरी है वो आपने साइंस वाली देख ली है 6 to 8 वाली, क्योंकि उससे आपका बेस बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, यहाँ पे समझने में आसानी होगी, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ कहा गया है कि प्रकाश क्या होता है। Light is something which makes us thing visible. Light, light कुछ ऐसा होता है जिसकी वजह से हम क्या आसपास की जो चीज़ें होती हैं वो दिखाई पड़ती हैं। अब के बारे में कहा जाता है कि प्रकाश सरल रेखा में गति करते हैं, ठीक है। Light travels in a straight line, अब स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है, लेकिन ये बात गलत हो जाती है कब, जब रास्ते में जो रखी वस्तु है, अपारदर्शी वस्तु, मतलब ऐसी वस्तु जिसके आर पार लाइट नहीं जाती, वो बहुत छोटी है, बहुत छोटी है, तो क्या होगा, प्रकाश सीधी रेखा में गति नहीं करता है, वो उसके किनारे से मुड़ने की प्रवृत्ति रखता है, किनारे से वो मुड़ने की प्रवृत्ति रखता है। इसी को ही प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। अब प्रकाश के विवर्तन को ही इंग्लिश में डिफ्रैक्शन बोलेंगे। तो डिफ्रैक्शन क्या होता है? व्हेन, जब प्रकाश क्या होता है, प्रकाश साइड में किनारे से मुड़ने की प्रवृत्ति दिखाता है, मतलब वेव नेचर को दिखाता है। तो यहाँ से प्रकाश का कौन सा नेचर प्रस्तुत होता है? प्रकाश का वेव नेचर प्रस्तुत होता है। और जबकि 20वीं शताब्दी के आरंभ में हमने प्रकाश का कौन सा नेचर पढ़ा था? पार्टिकल नेचर के बारे में पढ़ा था कि उस समय पार्टिकल नेचर की खोज हुई थी। तो अब यहाँ पे दो चीज़ें, जो प्रकाश के, प्रकाश का, लाइट का दो नेचर होता है, एक तो कण प्रकृति होती है यानी कि पार्टिकल नेचर होता है, और एक तरंग प्रकृति होती है, वेव नेचर। क्वेश्चन बन सकता है कि प्रकाश के पास कैसा नेचर होता है, कैसी प्रकृति होती है, तो प्रकाश के पास दोनों गुण होते हैं, कण का भी और तरंग का भी। अभी जब इन दोनों में कन्फ्यूजन था तो अब इन दोनों में ही सामंजस्य बैठा दिया गया है। तो ये, ये हम इलेवन ट्वेल्थ में डिटेल में देखेंगे, टेंथ में इसमें और डिटेल नहीं है, ठीक है। अब आ जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ से आता है कि प्रकाश का परावर्तन मतलब रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन ही इस चैप्टर में हम लोग मेनली पढ़ रहे हैं इस वीडियो में। रिफ्लेक्शन के दो नियम होते हैं, दो नियम कौन-कौन से हैं? एक्चुअली मेरे लिए भी इंग्लिश में पढ़ाना इजी होता है, लेकिन आ, क्योंकि उतने सोर्सेज भी नहीं है मेरे पास, मुझे बस पीडीएफ से ही पढ़ाना होता है अभी।
कोई नहीं, वो भी टाइम आएगा। तो अभी यहाँ पे आ, हाँ मैं बता रही थी रिफ्लेक्शन का। तो रिफ्लेक्शन में सबसे पहले पहला नियम ये कहता है कि पहले मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये जो रे पड़ती है इसको बोलते हैं इंसिडेंट रे, और जो जाती है उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है। मतलब आपतित किरण और परावर्तित किरण, बीच में जो रे लाइन पड़ती है इसको बोलते हैं नॉर्मल, इंग्लिश हिंदी में बोलते हैं अभिलंब। ये जो कोण बनता है इसको बोलते हैं इंसिडेंट एंगल और इसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड एंगल। तो पहला नियम ये कहता है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, मतलब angle I is equal to angle R, पहला नियम ये है। और दूसरा नियम ये कहता है कि जो तीनों किरण पड़ी हैं, तीनों किरण कौन कौन सी, incident ray, reflected ray, normal, all lies in same plane, सभी एक ही प्लेन में होती हैं, सभी एक ही तल में होते हैं, ये दूसरा नियम है। दोनों नियम हो गए कंप्लीट। अब यहाँ से एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि जो परावर्तन का नियम है किस पे लागू होता है, तो ये सभी प्रकार के जो परावर्तक तल होते हैं, रिफ्लेक्टेड सरफेस होते हैं, उस पर लागू होता है। अच्छा, रिफ्लेक्शन के लिए क्या ज़रूरी है? रिफ्लेक्शन के लिए एक साइड कोटेड होना ज़रूरी है, एक साइड कोटिंग होना ज़रूरी है। आयरन ऑक्साइड की जनरली कोटिंग कर कर दी जाती है, तो इसकी कोटिंग होना ज़रूरी है और दूसरी साइड से रिफ्लेक्शन होता है। तो रिफ्लेक्शन सभी प्रकार के तल पे होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि जो समतल दर्पण होता है, प्लेन मिरर, जो हम शीशा देखते हैं ना, उसको प्लेन मिरर बोलते हैं। प्लेन मिरर में जो इमेज बनती है उसकी क्या विशेषता होती है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, तो क्या विशेषता होती है देख लेते हैं। सबसे पहले आप खुद को इमेजिन करिए कि आप शीशे के सामने खड़े हैं, तो इमेज जो बनेगी वो सीधी बनेगी। अब सीधी बनेगी मतलब इसको वर्चुअल और इरेक्ट, वर्चुअल और इरेक्ट। वर्चुअल इमेज क्या होती है सब मैं 6 टू 8 वाली वीडियोस में बता चुकी हूँ। इमेज दो टाइप की होती है, रियल इन्वर्टेड और वर्चुअल और इरेक्ट, ठीक है। तो अच्छा, ये जो Bihar S C R T summaries का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, अगर नहीं देखा तो देख लीजिएगा। वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनती है, ठीक है। एक और बात, अगर सीधी इमेज बन रही है तो जनरली वो आभासी ही होती है। अब यहाँ पे दूसरा विशेषता होती है कि जो इमेज बनती है वो सेम साइज़ की बनती है। हम शीशे में देखते हैं तो जितने साइज़ के उतनी साइज़ की तो इमेज दिखेगी ना, तो सेम साइज़ की बनती है। तीसरा, अगर आप शीशे के सामने खड़े हो एकदम पास में तो इमेज भी एकदम पास में बनेगी, लेकिन अगर शीशे के पीछे दूर चले जाओ एकदम तो अंदर इमेज भी अंदर की ओर दूर चली जाएगी। तो यहाँ वही लाइन लिखी हुई है कि प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर आपने इमेज, जितनी दूरी पर आप खड़े हो उसके सामने, दर्पण के सामने। और ये जो लास्ट है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि जो प्रतिबिंब बनता है समतल दर्पण में वो पार्श्व परावर्तित होता है। पार्श्व परावर्तित को इंग्लिश में कहेंगे लेटरली इन्वर्टेड होता है या लेटरल इन्वर्जन होता है। अब लेटरल इन्वर्जन का मतलब क्या होता है, जैसे देखा होगा ना, लेफ्ट, आपका लेफ्ट और इमेज का राइट होता है, या फिर जो अगर अल्फ़ाबेट को अगर हम शीशे के सामने रखो तो देखो थोड़ा सा वो उलट के आते हैं, पलट के आते हैं, लेफ्ट राइट वाला जो इन्वर्जन होता है इसी को बोलते हैं लेटरली इन्वर्जन, ठीक है। तो ये पॉइंट हो गया क्लियर। अब हम जानेंगे गोलीय दर्पण के बारे में। तो ऐसे मिरर जिसका रिफ्लेक्टेड सरफेस कैसा होता है, गोल होता है, उसको हम स्फेरिकल मिरर बो, मिरर बोलते हैं। तो यहाँ पे स्फेरिकल मिरर दो टाइप के होते हैं, एक होता है अवतल दर्पण, एक होता है उत्तल दर्पण। तो हम दोनों की ही इमेज द्वारा समझा देते हैं। देखिए ये आगे वाला जो है अवतल को हम कॉनकेव बोलते हैं। जिनको हिंदी इंग्लिश में कंफ्यूजन हो तो ऐसे देखिएगा, अवतल बड़ा सा नाम है और कॉनकेव भी बड़ा सा नाम है, तो अवतल का मतलब कॉनकेव होता है। और उत्तल छोटा सा है और कॉन्वेक्स भी देखिए सुकड़ के कम लेटर्स हैं इसमें, तो कॉन्वेक्स उत्तल को बोलते हैं। अब दोनों में फ़र्क क्या होता है? दोनों में फ़र्क ये होता है कि ये जो कॉनकेव मिरर है, ये जो कॉनकेव मिरर है, कॉनकेव में अंदर की ओर रिफ्लेक्शन होता है, मतलब बाहर की ओर कोटिंग होती है। तो परावर्तक तल कहाँ होता है? अंदर की ओर होता है, अंदर की ओर परावर्तक तल होता है, मतलब रिफ्लेक्शन अंदर की ओर होगा। और उसमें उत्तल दर्पण में क्या होता है? कॉन्वेक्स मिरर में परावर्तक तल बाहर की ओर होता है, अंदर की ओर कोटिंग होती है, तो मतलब इसमें बाहर की ओर होता है। बस ये याद रखना है आपको, ठीक है। तो और आ, ये देखिए यहाँ पे भी यही पॉइंट लिखा हुआ है कि परावर्तक पृष्ठ अंदर की ओर मतलब केंद्र की ओर होता है। गोला का जो सेंटर है ना, ये गोलों का सेंटर इधर ही तो होगा, तो अंदर की ओर होता है, तो इसको हम कॉनकेव मिरर बोलते हैं। और जिसमें परावर्तक तल बाहर की ओर होता है उसको हम कॉन्वेक्स मिरर कहते हैं। अब यहाँ पे एक पॉइंट लिखा हुआ है कि जो चम्मच का अंदर का भाग होता है, ठीक है, अंदर की ओर वक्रित पृष्ठ होता है, वो अवतल दर्पण की तरह काम करता है। मतलब अगर आप आ, कोई स्पून लें तो अंदर वाला जो पार्ट होगा वो किसकी तरह काम करेगा, वो कॉनकेव मिरर की तरह। डायग्राम समझने से पहले आपको पता होना चाहिए पोल क्या होता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, रेडियस क्या होता है। तो उसको मैं अपने तरीके से समझा देती हूँ क्योंकि थ्योरी तो बहुत ले रखी है। यहाँ पे देखिएगा, जैसे मैं कॉनकेव में समझाती हूँ, कॉन्वेक्स में फिर बाद में बता दूंगी। ये कॉनकेव मिरर है। कॉनकेव मिरर का जो सेंटर होता है, एकदम सेंटर इस स्फेरिकल मिरर का, उसको बोलते हैं पोल। क्या बोलते हैं? ध्रुव। पोल से गुजरने वाली जो लाइन होती है उसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं। अब यहाँ पे जो इस अगर अगर इसको हम इमेजिन करें कि एक पूरा कंप्लीट गोला है तो इसका कुछ सेंटर होगा ना, तो इसका जो सेंटर होता है उसी को बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर, मतलब हिंदी में वक्रता केंद्र, जिसको सी से डिनोट करते हैं। अब आप डिनोशन मतलब कैसे हम डिनोट कर रहे हैं वो देखिएगा। पी से हो गया पोल, सी से हो गया सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। अब यहाँ पे एक पॉइंट होता है बीच में, इसको बोलते हैं फोकस। क्या बोलते हैं? फोकस। अब यहाँ पे जो दूरी हम नापते हैं, पोल से फोकस के बीच की जो दूरी होती है इसको स्मॉल एफ से डिनोट करते हैं, मतलब फोकल लेंथ। क्या होती है? फोकल लेंथ होती है, ठीक। अब पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच की जो दूरी होती है इसको बोलते हैं रेडियस। क्या बोलते हैं? रेडियस बोलते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट एक बार ध्यान में रखिएगा कि पोल और focus, focus is a point और focal length is a distance between pole and focus, ठीक है। इसी तरह centre of curvature is a point on principal axis, एक पॉइंट होता है प्रिंसिपल एक्सिस पे, लेकिन सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच की जो दूरी होती है उसको हम बोलते हैं रेडियस। अब यहाँ पे आर और एफ के बीच में एक रिलेशन होता है, क्या होता है? R is equal to two F. Radius हमेशा फोकल लेंथ की डबल होती है, तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगी? रेडियस की आधी हो जाएगी। यहाँ से न्यूमेरिकल अगर बनता है तो आप क्लियर कर लीजिएगा या फॉर्मूला कहीं पे लिख लीजिएगा कि रेडियस हमेशा फोकस का डबल होता है, ठीक है। अब ये जो ये जो डायग्राम है इससे आपको क्या समझ में आ रहा है कि अगर कहीं से अनंत से खूब सारी रेज आती हैं जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हैं, तो कॉन्केव मिरर में सारी टकरा करके एक जगह मिल जाती हैं। तो इससे समझ में आता है जो कॉन्केव मिरर है, अवतल दर्पण है, इसको कन्वर्जिंग मिरर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कन्वर्जिंग मिरर बोलते हैं। ठीक है, कॉन्केव मिरर को क्या बोलते हैं? कन्वर्जिंग मिरर बोलते हैं। हिंदी में अभिसारी दर्पण बोलते हैं। ठीक है, कि हिंदी में क्या बोलेंगे? अभिसारी। क्वेश्चन पूछा जाता है कि अभिसारी दर्पण किसे कहते हैं, तो अवतल दर्पण को ही अभिसारी दर्पण कहते हैं। अच्छा, ये दर्पण है, लेंस में उल्टा हो जाता है, तो यहाँ पे दर्पण वाला ही आज हम लोग पढ़ेंगे, तो एक बार क्लियर रखिएगा। और इसी जगह उत्तल दर्पण में देखिए क्या हो रहा है, आ रही है सारी रेस, लेकिन क्या हो रही है, डाइवर्ज हो जा रही हैं, सब इधर उधर हो जा रही हैं, और इसको इसी वजह से क्या बोलते हैं, डाइवर्जिंग मिरर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डाइवर्जिंग मिरर बोलते हैं। हिंदी में अपसारी, अपसारी साइकोलॉजी में भी आपने पढ़ा ही होगा, अपसारी और अभिसारी चिंतन, तो अपसारी दर्पण बोलते हैं। ये पॉइंट क्लियर रखिएगा। अच्छा, मैंने अभी आपको कॉन्केव का समझाया था ना, कॉन्वेक्स का भी देख लीजिएगा कि ना कॉन्वेक्स बुरा मान जाएगा। <laughs> तो यहाँ पे ये होता है पोल। अब इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर इधर नहीं बनेगा, अंदर की ओर बनेगा। ठीक है, फोकस भी अंदर की ओर बनेगा। तो यहाँ से क्या चीज़ समझ में आती है कि जो कॉन्वेक्स होता है इसका फोकस भी कैसा होता है, अभिसारी होता है, मतलब वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है। ठीक है, तो ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट है, अभी याद रखिएगा, अदरवाइज रे डायग्राम में मैं समझा दूंगी। अब यहाँ पे सारे पॉइंट क्लियर हो गए, लेकिन अभी मैंने अपर्चर नहीं बताया था। सेंटर ऑफ कर्वेचर बता दिया, मतलब वक्रता केंद्र बता दिया, त्रिज्या बता दिया, रेडियस बता दिया, फोकल लेंथ बता दिया, फोकस दूरी बता दिया। तो यहाँ पे अपर्चर क्या होता है, तो अपर्चर के लिए ये देखिए डेफिनेशन दे रखी है कि परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास। बहुत ही शुद्ध हिंदी है, लेकिन मैं इसको अपने तरीके से बताती हूँ कि किसी भी जो गोलीय दर्पण होता है, स्फेरिकल मिरर होता है, उसका जो रिफ्लेक्टेड सरफेस है उसका डायमीटर, मतलब ये दूरी, ये दूरी, इसको हम अगर इसको हम m और इसको m डैश से डिनोट करें तो इस दूरी को, इस diameter of reflected surface of a spherical mirror is called aperture. ये हो जाती है डेफिनेशन। ऑप्शन में अगर दिखेगा तो ऐसा आप टिक कर दीजिएगा। अब ये हो जाता है, मोस्ट ऑफ द चीज़ें मैंने कवर कर दी। अब मेन क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि प्रतिबिंब कैसे बनाओगे, मतलब इमेज कैसे बनती है। और उससे पहले यहाँ पे एक रे, एक एक्टिविटी दी थी, एक्टिविटी से क्वेश्चन बनता है कि अगर आप सूर्य से आने वाली जो किरणें हैं उनके सामने अगर आप अवतल दर्पण मतलब कॉन्केव मिरर रखोगे और नीचे अगर कोई कपड़ा रखा होगा या फिर कोई कागज़ रखा होगा तो जलने लगेगा। तो रीज़न यही होता है, मैंने बताया कॉन्केव मिरर कैसा मिरर होता है, कन्वर्जिंग मिरर होता है। तो सूर्य से आने वाली जितनी भी रेज हैं उनको वो कन्वर्ज कर दे रहा है, एक जगह ला दे रहा है, और एक जगह लाने की वजह से हीट बहुत बढ़ जाएगी और कागज़ जलने लगेगा। ठीक है, तो ये, आ, ये एक्टिविटी इसीलिए करवाई जाती है ताकि बताया जाए कि कॉन्केव मिरर कन्वर्जिंग मिरर होता है।
अब प्रतिबिंब बनाना सीखना है तो प्रतिबिंब बनाने सीखने से पहले कुछ, हाँ ये जो आपको दिख रहा है ना, यहीं से क्वेश्चन आता है कि अगर कोई बिंब, बिंब मतलब ऑब्जेक्ट, कोई इंसान खड़ा है, कहाँ खड़ा है, सी सेंटर पे खड़ी खड़ा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे खड़ा है, तो इमेज कहाँ बनेगी? तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनती है, सेम साइज़ की बनती है और रियल और इन्वर्टेड बनती है, ठीक है। तो ये रहे आपके पॉइंट कॉन्केव मिरर के। अरे इसमें कॉन्केव मिरर के कितने केस हैं? कॉन्केव मिरर के टोटल छः केस होते हैं। इन छः केस को अच्छे से याद कर लीजिएगा, वरना मैं इसकी ट्रिक भी बता दूंगी। जनरली जिनको दिक्कत होती है तो वैसे याद कर सकते हैं, वरना अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो आपको याद हो जाएगा। देखिए यहाँ पे अगर अनंत पे कोई इंसान खड़ा है या अनंत पे कोई वस्तु रखी है तो उसकी इमेज कहाँ बनेगी? बिंब का मतलब वस्तु या ऑब्जेक्ट और प्रतिबिंब का मतलब उसकी इमेज। ये साइज़ है और ये उसकी प्रकृति है, मतलब नेचर है। कैसा होगा? नेचर दो टाइप का होता है, रियल इन्वर्टेड नेचर होगा या तो वर्चुअल इरेक्ट होगा। तो अब यहाँ पे समझते हैं, अनंत पे अगर रखी है और अगर इन्फिनाइट पे रखी है तो इन्फिनाइट पे कहाँ पे इमेज बनती है? फोकस पे बनती है। इन्फिनाइट का फोकस हो जाता है, बहुत ही छोटी बनेगी, पॉइंट साइज बनेगी, रियल इन्वर्टेड बनेगी। इसी का जस्ट उल्टा है, फोकस पे अगर रखी है, फोकस पे अगर ऑब्जेक्ट रखा है तो इमेज कहाँ बनेगी? अनंत पे रखेगी, बनेगी और उल्टा हो जाएगा, वहाँ छोटी बन रही थी, यहाँ बहुत ही बड़ी बनेगी, इनलार्ज, हाईली इनलार्ज बनेगी, ठीक है, और वर्चुअल इरेक्ट बनेगी। फिर आता है नेक्स्ट केस आता है अगर सी से परे, मतलब सी के पीछे कहीं, जैसे अगर ये कॉन्केव मिरर है, कॉन्केव मिरर में सी है और ये एफ था और यहाँ कहीं पे खड़ी है, सी के जस्ट पीछे एक साइड पे कहीं, तो इमेज कहाँ बनती है? सी और एफ के बीच में बनती है। कहाँ बनती है? सी और एफ के बीच में बनती है, छोटी बनती है और रियल इन्वर्टेड बनती है। इसी का उल्टा अगर ऑब्जेक्ट सी और एफ के बीच में है तो इमेज कहाँ बन जाएगी? सी के पीछे बन जाएगी, बड़ी बन जाएगी और रियल इन्वर्टेड बन जाएगी। और एक इस, ये जो दो केस हैं स्पेशल है, एक तो ये वाला बहुत ईजी सा है, अगर सी पे कोई इंसान खड़ा है, मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर पे खड़ा है, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही इमेज बनती है, सेम साइज़ की बनती है, रियल इन्वर्टेड बनती है। अब एक स्पेशल केस होता है जो कि जनरली सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इससे पूछा जाता है, क्योंकि आपने सारे देखे हैं कि जितने भी पांच केस थे, पांचों केस में इमेज कैसी बन रही थी? वास्तविक और उल्टी, मतलब रियल और इन्वर्टेड बन रही थी। लेकिन एक लास्ट केस है वर्चुअल एंड इरेक्ट वाला, इसी में केवल वर्चुअल इरेक्ट इमेज बन रही है। ये कौन सी है? जब ऑब्जेक्ट कहाँ पे होता है? पोल और फोकस के बीच में होता है, मतलब पोल और फोकस के बीच में होता है तो इमेज सीधी बनेगी। और सारे केस में कॉन्केव मिरर में इमेज कैसी बनती है? उल्टी बनती है। तो पोल और फोकस के बीच में दर्पण के पीछे बनेगी, मतलब उधर साइड पे बनेगी, अंदर अपोजिट साइड पे बनेगी और व्यवर्धी मतलब बड़ी बनेगी, ठीक है। अब ये सारे जो इमेज हैं उनको मैं एक बार यहाँ से समझा दूंगी तो आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए पहला जो था कि इन्फिनाइट पे रखी है तो कहाँ बन रही है? फोकस पे बन रही है, बहुत छोटी सी बन रही है, रियल इन्वर्टेड। दूसरा केस था कि अगर सी के पीछे कहीं रखी है, देखिए सी के पीछे कहीं रखी है तो कहाँ बनती है? सी और एफ के बीच में बनती है और उल्टी बनती है, वास्तविक और उल्टी, ठीक है। नेक्स्ट केस था अगर सी पे रखी है, देखिए सी पे ऊपर सीधी, ऑब्जेक्ट हमेशा सीधा रखा जाता है, ठीक है, तो सी सीधा रखा हुआ है ऑब्जेक्ट तो इमेज कैसी बन रही है, उल्टी बन रही है, सी पे ही बनेगी। लेकिन नेक्स्ट केस था अगर सी और एफ के बीच में ऑब्जेक्ट रखा है, देखिए सी और एफ के बीच में रखा है तो इमेज कहाँ बन गई, इमेज को ब्लैक से दिखाया गया है, सी के पीछे बन गई, देखिए, ठीक है, और कैसी बनी, बड़ी बनी। तो ये देखिए ये एक दूसरे के उल्टे हैं, ये ये और ये वाला एक दूसरे का उल्टा होगा, फोकस वाला। फोकस पे अगर रखा है ऑब्जेक्ट तो इमेज कहाँ बन रही है, अनंत पे बनेगी, अनंत पे कोई भी चीज़ बहुत बड़ी मानी जाती है, ठीक है, ये हो जाता है पॉइंट। अब नेक्स्ट आ जाता है जो लास्ट वाला स्पेशल केस था कि अगर पोल और एफ के बीच में है, पी और एफ के बीच में है, तो फिर पोल का मतलब ध्रुव होता है, ठीक है, पोल और एफ के बीच में है तो इमेज किधर बन जाती है, दूसरी साइड बन जाती है, और दूसरी साइड बनी तो कैसी हो जाएगी, वर्चुअल और इरेक्ट हो जाएगी, मतलब आभासी और सीधी हो जाएगी और बड़ी बनेगी। ये पॉइंट आपको क्लियर हो गए। यहाँ पे छः डायग्राम थे अवतल दर्पण के। अब ये जो रे डायग्राम, रे डायग्राम तो बनाना सीखना नहीं है क्योंकि एमसीक्यू में कैसे ही आएगा, लेकिन ये जो रूल्स हैं रे डायग्राम बनाने के लिए जब आप पढ़ाते हो बच्चों को तो आपको ये रूल्स बताने पड़ते हैं, ठीक है। तो ये रूल्स बनाने के रूल्स आपको याद होने चाहिए कि अगर कोई भी रे पैरेलल आती है तो वो फोकस से होके जाती है। अगर प्रिंसिपल एक्सिस के मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष, प्रिंसिपल एक्सिस ये लाइन है ना, मुख्य अक्ष के पैरेलल अगर कोई रे आती है तो वो फोकस से होके गुजरती है, ठीक है। ये एक नियम याद रखना है। दूसरा नियम, अगर कोई रे फोकस से होके जाती है तो टकराने के बाद वो पैरेलल हो जाएगी, दूसरा नियम एक दूसरे का उल्टा था। तीसरा नियम था अगर कोई रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाती है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही वापस हो जाती है, ये तीसरा नियम है। और चौथा नियम ये है कि अगर कोई रे पोल पे जाएगी तो सेम एंगल बना करके रिफ्लेक्ट होती है। चार नियम आपको याद होने चाहिए। पहला नियम, अगर पैरेलल थी तो फोकस से होके जाएगी, दूसरा फोकस से जा रही है तो पैरेलल हो जाएगी, तीसरा सी से जा रही है तो सी पे वापस, चौथा पोल पे जाएगी तो पोल पे ही सेम एंगल बना के नीचे की ओर रिफ्लेक्ट हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे हो जाते हैं आपके सारे नियम कंप्लीट। अब आता है अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ करते हैं, तो अवतल दर्पण का उपयोग टॉर्च में होता है। टॉर्च में हमने देखा होगा एकदम पैरेलल रेज जाती हैं, तो पैरेलल रेज जाती है ना तो वो क्या दिखा रहा है, अनंत वाला सीन दिखा रहा है कि अनंत पे जो डायग्राम बनता है वैसे। अब यहाँ पे सर्च लाइट में लगा होता है, वाहनों की जो हेडलाइट होते हैं, आगे जो हेडलाइट होती है ना जो रात में जलाई जाती है, उनमें भी यही अवतल दर्पण का यूज़ होता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि हेडलाइट में कौन से मिरर का यूज़ होता है। उसके अलावा मैं सेविंग, अच्छा हाँ लिखा हुआ है, सेविंग मिरर में भी यूज़ होता है, ठीक है। और इनमें और उसके अलावा सौर भट्टियाँ, जो सोलर की भट्टियाँ होती हैं उनमें भी सनलाइट को केंद्रित करने के लिए अवतल दर्पण का यूज़ होता है, ठीक है। जो डेंटिस्ट हैं वो दांतों को देखने के लिए भी अवतल दर्पण का यूज़ करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इमेज तो उल्टी बनती है तो क्यों क्यों यूज़ करते हैं इसको अवतल दर्पण का, तो रीज़न इसका आ जाता है जो लास्ट वाला हमने रे डायग्राम पढ़ा है ना, इसके लिए, क्योंकि जब हम दांत देखेंगे या डेंटिस्ट दांत देखेगा तो एकदम नज़दीक लाएगा, और नज़दीक लाएगा मतलब ऑब्जेक्ट कहाँ बैठ गया, पोल और फोकस के बीच में, तो इमेज कैसी बन जाएगी, सीधी बन जाएगी और बड़ी बन जाएगी, ठीक है। तो इसलिए इसका यूज़ किया जाता है। अब आ जाता है उत्तल दर्पण, कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर का बहुत ईजी सा है, केवल दो केस हमको पढ़ने हैं, दो ही केस होते हैं।
एक तो होता है अनंत पे कहीं रखा हुआ है और एक होता है पी के पीछे, क्योंकि इसका फोकस और कॉन्वेक्स अंदर की ओर है, और अंदर का मतलब अंदर जहाँ कोटेड सरफेस है अंदर की ओर है, तो अंदर की ओर तो ऑब्जेक्ट आप बैठा नहीं दोगे, इसीलिए तो यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे दोनों केस में आपको याद रखना है कि अगर अनंत पे है तो कहाँ बनेगी, फोकस पे बनेगी, और अगर पी के पीछे कहीं है, कहीं पे भी पी के पीछे कहीं बैठा हुआ है तो पोल और फोकस के बीच में बनेगी। तो ये दोनों यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर अनंत पे है तो फोकस के पीछे, फोकस सॉरी हम्म, अगर अनंत पे है तो फोकस पे बनेगी, ठीक है, दर्पण के अंदर की ओर बनेगी, आभासी और सीधी दोनों ही केस वर्चुअल इरेक्ट के होते हैं इसमें, और छोटी बनेगी, बिंदु साइज़ की बनेगी। और दूसरा केस था कि अगर पोल के पीछे कहीं है, अनंत और पोल के बीच में कहीं पे भी रखी हुई है, तो पी और एफ के बीच में बनती है, अंदर की ओर ही बनती है, दर्पण के दूसरी ओर, ठीक है, और इसीलिए वर्चुअल और इरेक्ट हो जाती है, छोटी बनती है, ठीक है। इसको मैं अभी लास्ट में इंग्लिश में भी दिखा दूंगी ये पूरी टेबल को, ताकि आपको आसानी हो अगर जिनको दिक्कत हो रही होगी तो। अब आ जाता है कि उत्तल दर्पण का यूज़ कहाँ करते हैं, कॉन्वेक्स मिरर का यूज़ कहाँ करते हैं। तो कॉन्वेक्स मिरर का यूज़ होता है कहाँ पे, जो रियर व्यू मिरर होते हैं ना, जो गाड़ी में साइड में लगे होते हैं ना मिरर, उसमें, क्योंकि क्यों होता है, रीज़न भी है, क्योंकि ये क्या करता है, छोटी इमेज देता है और वाइडर व्यू देगा। जब छोटी इमेज मिलेगी तो ज़्यादा आप देख पाओगे, इसी वजह से इसका यूज़ किया जाता है यहाँ पे। उसके अलावा इसका यूज़ वहाँ पे भी होता है, रे जो अगर आप ज्वेलरी शॉप पे जाओगे तो वो लोग साइड में मिरर लगाए रहते हैं, तो ताकि पूरी मतलब एक वो सीसीटीवी का काम करता है, पूरी पूरे शॉप का व्यू दे देगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका यूज़ होता है। वक्रता त्रिज्या मतलब रेडियस, त्रिज्या का मतलब रेडियस 20 दे रखी है, फोकस दूरी पूछी गई तो मैंने बताया था फोकस दूरी जो होती है वो कम होती है क्योंकि वो पोल और फोकस के बीच की दूरी होती है, तो ये कितनी हो जाएगी, 10, आधी हो जाएगी। R is equal to two F होता है, उस फॉर्मूले में रख देंगे, सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जानबूझ के ये देखिए मैंने बताया ना कि जो एक्सेप्शन वाला है ना, छः रे डायग्राम होते हैं अवतल दर्पण के, उसमें आखिरी वाला ज़रूर पूछा जाता है, मोस्ट ऑफ द केस में पूछा जाता है कि उस दर्पण का नाम बताइए जो बिंब का सीधा वो आवर्धित प्रतिबिंब देता है। अब देखिए सीधा देगा तो हमारे माइंड में तुरंत आ जाएगा कॉन्वेक्स मिरर तो सीधे देते हैं तो कॉन्वेक्स हो जाएगा, लेकिन आवर्धित भी लिखा है, आवर्धित का मतलब मैग्नीफाइड, तो मैग्नीफाइड थोड़ी ना देता है। कॉन्वेक्स मिरर दोनों में कैसा देता था, सीधा जरूर देता है लेकिन छोटी इमेज देता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या बोल दिया गया, मैग्नीफाइड, बड़ा होना चाहिए, तो इसका केस क्या आ जाएगा, कॉन्केव का आखिरी वाला केस आ जाएगा जो कि मैंने बताया था, ठीक है। एक बार याद कर लीजिएगा उसको कि वहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। अब यहाँ पे ये आ जाता है कि साइन कन्वेंशन के बारे में, इसके लिए ये इसलिए जानना इतना इंपॉर्टेंट नहीं क्योंकि इसके ऊपर न्यूमेरिकल आता है, one upon F is equal to one upon V plus one upon U. तो इसका फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, इस फॉर्मूले को मिरर फॉर्मूला बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मिरर फॉर्मूला बोलते हैं, बस और एमसीक्यू पर्पज़ से ज़्यादा डिटेल में नहीं बता पाऊँगी क्योंकि एमसीक्यू में आता भी नहीं है यहाँ से क्वेश्चन। अगर जनरली आएगा तो ये याद रखना है, यू को हमेशा माइनस मान के चलना है, यू को हमेशा माइनस। अच्छा, एक पॉइंट और याद कर सकते हैं कि जो एफ होता है कॉनकेव मिरर का, कॉनकेव मिरर का वो पॉजिटिव लिया जाता है और कॉन्वेक्स मिरर का फोकस निगेटिव लिया जाता है। अगर आ गया इन केस तो आप ये चीज़ें याद रखोगे और यू माइनस में लिया जाता है तो वी निकाल ही लेंगे आप, तो यहाँ से क्लियर हो जाएगा। अब आवर्धन, आवर्धन को बोलते हैं मैग्नीफिकेशन। क्या बोलते हैं? मैग्नीफिकेशन, एम से डिनोट करते हैं। मैग्नीफिकेशन से नेचर पता चलता है। क्या पता चलता है? नेचर पता चलता है। अब मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला क्या होता है? मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला होता है एच डैश अपॉन एच। ये कहीं कहीं आपको आई अपॉन ओ लिखा हुआ मिल सकता है, मतलब इमेज की हाइट अपॉन ऑब्जेक्ट की हाइट। एक ये फॉर्मूला होता है और दूसरा फॉर्मूला एक और है, एच डैश अपॉन एच, ये तो होता ही होता है। दूसरा फॉर्मूला होता है माइनस का वी अपॉन यू. अच्छा, मैंने वी और यू नहीं बताया क्या होता है, ठीक है, <laughs> सॉरी। एफ तो आप जानते हैं फोकस लेंथ को बोलते हैं, फोकल लेंथ को बोलते हैं। यू का मतलब होता है ऑब्जेक्ट की दूरी, ठीक है। क्या होता है? यू का मतलब होता है ऑब्जेक्ट की दूरी। जैसे ऑब्जेक्ट अगर ये खड़ा है तो ये दूरी पोल से ली जाती सारी दूरी। और, अ, वी का मतलब क्या होता है? इमेज की दूरी। वी का मतलब होता है इमेज की दूरी, इमेज कितना दूर है पोल से, ठीक है। अब यहाँ पे एम का फॉर्मूला मैं बता रही थी, एम का फॉर्मूला होता है माइनस का वी अपॉन यू. वी का मतलब इमेज दूरी, इमेज कितना दूर है पोल से, और यू का मतलब होता है ऑब्जेक्ट दूरी। फॉर्मूले में रख के एम निकाल सकते हैं, ठीक है। अब एम से, एम से कैसे पता चलेगा कैसी नेचर है? तो एम अगर पॉजिटिव आया, एम अगर धनात्मक है तो इसका मतलब उसका नेचर कैसा होगा? आभासी और सीधा होगा, ठीक है। आभासी लिखा हुआ है ना, आभासी है तो सीधा होना ही होना है। तो आभासी के लिए जो ये होता है, आवर्धन के लिए मतलब मैग्नीफिकेशन के लिए अगर धनात्मक एम अगर पॉजिटिव आ गया तो ये बताता है कि इमेज कैसी है, वर्चुअल एंड इरेक्ट है। इमेज का नेचर कैसा है? वर्चुअल एंड इरेक्ट मतलब आभासी है। ये एक पॉइंट याद रखिएगा, प्लस का मतलब और माइनस का मतलब उल्टा हो जाएगा, रियल और इन्वर्टेड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये आई थिंक हो जाता है ये आपका कंप्लीट, पूरा रिफ्लेक्शन मैंने कंप्लीट कर दिया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड कमेंट कर दीजिएगा। वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, अगर थोड़ा कहीं पे भी डाउट लग रहा है तो एक बार दोबारा देख के समझ जाइएगा। और आखिरी में मैं इमेज ऐड कर दे रही हूँ उसकी, अगर रे डायग्राम वाली, अगर आपको नहीं समझ में आया इंग्लिश में तो वहाँ इंग्लिश में लिखा हो उसको एकदम रट डालिए, याद कर लीजिए, ठीक है। वहाँ से क्वेश्चन फंसने के चांस।
कॉनकेव मिरर का रे डायग्राम का है, यहाँ से आप याद कर लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और मल्टीपल टाइम रिवाइज कर लीजिएगा। और सेकंड मैं उसका दिखा देती हूँ, इन्फिनिटी पे है तो फोकस पे बनेगा और।